मैं विजे कुमार दिवाकर स्वागत करता हूँ आपका संसिने ओफ इंडिया में आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक ऐसी वारदात जहां एक नवालिक ने फिल्म देखकर क्या दूसरे नवालिक का आपारन आप सबने दृश्यम फिल्म तो देखी ही होगी जिसका फिर्तार अजे देवगन ने निभाया था जिसमें अजे देवगन पुलिस को इस कदर चक्तमा देते हैं कि कोई भी उन्हें पकड़ने में कामयाब नहीं हो पादा अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम एक सिर्म के बारे में इतनी बाते क्यों कर रहे हैं दरसल बात ये है अकसर लोग फिल्मों को और टीवी सीरियल्स को देख उनसे सही चीजे कम और गलत बाते ज़्यादा सीख लेते हैं फिल्मी दुनिया की कहानियों को अकसर लोग हकीकत में जीते हैं वो सोचते हैं कि वो भी ऐसा कर सकते हैं और इनी सब कारणों से कई इतनाएं घड़ती हैं और एक अपरादी के लिए अपराद करने के कई रास्ते खुल जाते हैं वो गौर हो की कुछ समय पहले फिल्म स्पेशल 26 को देखकर उसी तरह से एक नकली CPI की टीम तैयार की गई और कई जगवों में लूट की वारदातों को अंजाम दिया गया लेकिन बाद में आरोपियों को पकड़ लिया गया था लेकिन अब वही दूसरी ओर इलाबाद में एक 15 साल के लड़के ने अपरात करने का तरीका टीवी से देख सीखा इतना ही नहीं उसे सीखने के बाद बल्कि उसका तरीका भी इस्तमाल किया जी हाँ आपने सही सुना टीवी पर परसारित कारेकरन को लोग अकसर अपनी जीवनी से जोड़ लेते हैं और उन सब से बहुत कुछ सीख लेते हैं दरसल हुआ कुछ यूँ कि अपनी गरीबी मेटाने और अपने पिता को भारी करजे से चुटकारा गिलाने के लिए एक आठवी कक्षा के छातर ने पैसा कमाने का वो रास्ता चुना जो कि एक अपरात का रास्ता था पैसो के लालच में आकर लोग अक्सर गलत कदम उठा लेते हैं और फिर पहुँच जाते हैं सलाखों के पीछे और पंद्रा साल के रोवन के साथ भी यही हुआ जिसने पैसो के लिए किया अपहरण इलाबाद में एक आटवी कक्षा के चात्र में पैसो के लिए एक चौती कक्षा के चात्र का अपहरण कर लिया और उसे अपहरण करने का सुझाव मिला टीवी पर प्रसारित उन्ने वाले क्राइम शो से और इतना ही नहीं पंद्रा साल के इस लड़के ने अकेले ही रजजी अपहरण की साजिश और इतना ही नहीं साजिश को अंजाम भी देना चाहा लेकिन काम्याब नहु सका यह तो हम समझी रहें कि रोहित ने किसी सोक ओदमोल मस्ती के लिए इस घटना को अंजाम नहीं दिया रोहित अपने पिता की प्रेशानी को नहीं देख पा रहा था उसके लिए रोहित ने इस वारदात को अंजाम दिया चक निरातु मोहले में उस वक्त हड़कम मच्या जिस वक्त तस साल के आदित्य का अपरन हुआ आदित्य के गायब हुचाने के बाद परीजन सद्मे में आ गए घबराय परीजन ने पुलिस में इस बात की सूचना दी और जानकारी मिलते ही पुलिस अपनी चानगीम में चुट गई पुलिस अपरन करता और आदित्य की तलाश में चुट गई आदित्य का अपरन 15 साल के रमेश ने किया था इस बात की सूचना पुलिस को तब मिली जब रमेश ने आदित्य के पता को फिरौती के लिए फोन किया रमेश ने आदित्य के पता से फिरौती में 3 लाख रुपे की मांग की आदित्य के पिता ने इस बात की सुचना फॉरण पुलिस को दी पुलिस ने अपरण करता रमेश का पता लगाने के लिए क्राइम ब्रांच टीम की भी तैनाती की सभी आदित्य के तलाश में भटक रहे थे और फिर इसी बीच आदित्य अपने आप भी घर बाप में सा गया परीजन अपने बेटे को वापस देख बहुत खुश हुए लेकिन अपरण करता रमेश की तलाश में पुलिस अब भी जुटी थी पुलिस ने आदित्य के निशान देही में अपनी जांश शुरू कर दी गौर तलब है कि रमेश जब भी फिरौती के लिए फोन करता था तो फोन पर रेलवे लाइन की आवाज आती थी तो पुलिस को लगा कि शायद रमेश का अटा रेलवे लाइन के आसपास होगा लेकिन पुलिस को वहाँ कोई भी सुराग नहीं मिला उसकी बाद पुलिस ने आदित्य के कहे मताबिक राजरुपुर के एक मकान में छापा मारा जहां रमेश किराय के कमरे में रह रहा था और रमेश उसी समय वही से पकड़ा गया जिसके बाद पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया रमेश से कड़ी पूशताच के बाद रमेश ने अपना जुन कबूल कर लिया पुलिस के पूस्ताज के दौरान रमेश ने अपना जुन तो कबूल कर दिया लेकिन पुलिस का इस बात पर यकीन कर पाना थोड़ा मुश्किल सा था पुलिस को ये शक था कि कहीं उसका कोई गैंग तो नहीं और वो बागी लोगों को बचाने के कारण अपना नाम तो नहीं ले रहा लेकिन कड़ी छानमीन के बाद ये साफ हो गया कि वही इस अभरन कान का मास्टर माइंड और एक लौता गुनःगार है बच्चे मन के सचे होते हैं बच्चे जो देखते हैं जो सुनते हैं उसे बड़ी ही जल्दी अपने जिन्दिके में उतार लेते हैं अब हमें ध्यान देना होगा कि हम बच्चों के सामने कोई ऐसी बात ना करें जो बात उनके मन को खेस कर जाए रमेश ने पुलिस को पूस्ताश में बताया कि वो एक मजदूर का बेटा है उसके पिता मजदूरी करते हैं और उसके पिता पर पांच लाग रुपए का कर्ज हुया था जिसे चुका पाना मुश्किल था रमेश का परिवार बेहत गरीब था और इनी मुसीवतों से चल से चल चुकारा पाने के लिए रमेश ने अपरण कर पैसा कमाने का सोचा और अपरण करने का तरीका और उसे पूरा करने की योजना उसे टीवी पर प्रसारिक एक क्राइम सीरियल देख अपरण की योजना बनाई और बाद में पुलिस को चक्मा देने का विचार उसे द्रिश्यम फिल्म देखकर आया जिसमें आजी देवगन ने बेहत चालाकी से पुलिस को चक्मा देकर खुद को हत्या में भसने से बचा लिया था उसी फिल्म के तरच पर रमेश ने कई फरजी सिम भी लिये और फिरौती के लिए फोन करने के लिए हो चौफट का रेलवेग ट्रेक के पास मिलती और इसलिए पुलिस ने गड़वा के जंगल में खोजबीन की जबकि रमेश ने आदित्ते को अपने कमरे में बंदग बना के रखा था पंद्रा साल के लड़के के इस शातिर अंदाज ने पुलिस को भी चौका दिया लेकिन उसे कोट के आदेश पर बाल सुधार ग्रह भेज दिया गया है एक अपराद को जगाने और उसे अन्जाम देने का तरीका कई बार बच्चे टीवी देखकर और फिल्म देखकर सीख लेते हैं हाला कि कई बच्चों को ये मालूम भी नहीं होता कि वो क्या कर रहे हैं आज के इस युग में फिल्मे ही लोगों के मन में अपराद के विचार लाते हैं फिल्मे और सीरियल से आज के बच्चे काफी कुछ सीख लेते हैं जिससे वो गलत रास्ता चुल लेते हैं फिल्मों और धारा वाहिकों का सबसे जादा असर बच्चों पर बढ़ता है रमेश के साथ भी यही हुआ वो चाता तो इमानदारी का रास्ता अपना कर पैसे कमा सकता था लेकिन उसने शॉर्ट कट रास्ता अपनाया उसने सोचा इस रास्ते पर चलने से सारी समस्याओं का समधार मिल जाएगा लेकिन उसे इस सही रास्ता बताने की जिम्मेदारी किसकी थी? उसके माबाब की? जी हाँ अक्सर माबाब की लापरवाही बच्चों को गलत रास्ता अपनाने में मदद कर देती है जरूरत है कि मावाव अपने बच्चों पर गौर करे ध्यान दे कि कई इन सबसे उनके मन में तो कोई अपराद करने का तई का जन तो नहीं ले रहा क्योंकि आपके बच्चों की जिम्मेदारी आपकी है कड़ी नेजर, खरी खबर, और सच दिखाने की हिम्मत, सच दिखाते हैं हम संसनी ऑफ इंडिया, इंदी सबसाहिक न्यूजपेपर, हर रविवार आपके द्वार जो आप तक पहुचाता है काईन पे जुड़ी सभी खबरें सिर्फ पांच उबर में इसके अलावा, ओल्नाइन खबरें पढ़ने या देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.sansani.tv पर जाद के जिंदीगी इस अफर में एक जीवनसाती तो में, क्या हिए ना और जीवनसाती अब मन पसंद तो तो जिंदीगी और भी कुछ शुमा बदाती है आपका मन पसंद जीवनसाती बस यहां मिलेगा और दो रुपे में विजे न्यूस की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी कभी भी पस लॉग इन करें www.vijaynews.in मुबाइल में हिंदी में खबरें पढ़ने के लिए Android यूजर Google Play Store से विजे न्यूस एप डाउनलोड कर सकते है देश की राज़ानिक दिल्ली सुरक्षा के लिया से सबसे एहम हैं यहां देश की संसस से लेकर सभी देशों की दूतावास सब हैं और दिल्ली में पूरे देश से लोग अपने निजी और सरकारी कामों के लिए आते हैं ओर आकर रुखते हो ज़्रेमा होने घर बीच भेलों संझ्यक्राइब तब्ली लोग ज़े ज़ने हो संञ करें संसिनी आफ इंडिया इन होटलों की असलियत जानने निकला तो हैरान कर देने वाला वो सच सामने आया जिसे देख कर आप हैरान रहे जाएंगे धेश की सुरक्षा के लिहाज से होटल बिलकुल संजीदा नहीं है इस खुलासे में होटल ही नहीं होटल से लिकर पुलिस प्रिशासन तक की पोल खुलती नजर आई गिया आपको इन होटलों की असलियत जानने संस्री आफ इंडिया की टीम चस्ट डायल पर मसाद पार्लर पहाडगंज और पहाडगंज में जगय जगय पर पब्लिक बात्रूम, खंबे, टेलिफोन, भक्सों पर चिपके मसाद पार्लर की पर्चों पर दिये गए नंबरों के जरिये पह सब्सक्राइब है वहाँ के हलाग तो और भी हैरान कर देने वाले थे यदि इन होटलों को देखें तो जीबी रोड से भी बड़ा सेक्स का कारोबार ये होटल कर रहे है हमारी टीम पहाडगंज के कई बड़े छोटे खोटलों में गई और ग्राग बनकर सब जाचा तो हमारी टीम भी हैरान है इन होटलों में चल रहा है देवे पार का बड़ा धंदा सभी तो नहीं पर जितने होटलों में असलियत हमारी नीज टीम ने जाने चाहिए वहाँ उन्हें मिला जिसम फिरोशी का धंदा सबसे पहले हमारी टीम पहाडगंज के आकाश प्लाजा होटल में गई वैसे तो ये होटल हैं पर होटलों में कई तरह की दुकंदारी चल रही है यहाँ होटल में ही रेल और हवाई जाहस तिकट तक भुकिंग करने की सभीदा है वकाइदा बोर्ड तक इस सभीदा के लिए लगाए हैं मतलब तिकट भुक कराने वालों को यहाँ के दूसरे धंदों की भी जानकारी दी जाती है जिससे अधिक से अधिक ग्रहक मिल सकी है यहाँ हमारे रिपोर्टर ने दलाल का सहरा लिया जो अकसर इन होटलों के आसपास मिलते हैं हमारे रिपोर्टर ने इस होटल में एंटरी की और जब आईडी माँगी तो रिपोर्टर ने आईडी ना होने की बात करी तो दलाल ने कहा कोई बात नहीं और दलाल का इशारा तुरंत होटल का करमचारी समझ गया और बिना आईडी के ही अंदर अमारे रिपोर्टर ने एंट्री कर दी अंदर देखिए छोटे छोटे कमरे जिने आप देली यूज के लिए भी शायद पसंद ना करें कमरे रहने के लिहाज से बहुत ही छोटे हैं कमरों में जगे जगे गंदगी थी लग रहा था जैसे यहां कमरे मात्र बोज मस्ती के लिए ही बने हैं होटल की आड में यहां मिल रही है सक्स के लिए लड़कियों हमारे रिपोर्टर में पूरी सच्चाई देखिये कैसे कैमरे में शूट की और दुनिया के सामने यह सच लाई हैं इन होटलों में क्या हो रहा है बड़ों की छोड़ी कॉलेजों के स्कूलों की लड़के लड़किया तक यहां आकर रुखते हैं और कुछ घंटे इन जैसे खोटलों के कमरों में पिताते हैं तीन से पाँच हजार रुपे देने के बाद किसी आईडी की जरूरत नहीं कोई पहचान का खुलासा होने का तनिक भी डर नहीं अब कमरे का हाल देखकर आप जौंक जाएगे आप खुद देखिए कि एक कमरे में चार से पाँच तक लड़किया रखी गई हैं जी हाँ ये कमरा जीवी रोड के कोठे का नहीं बलकि पहाडगंज के होटल आकाश प्लाजा का है देखिए पहाडगंज के इस आकाश प्लाजा होटल में एक कमरे में पाँच से भी जादा लड़कियां कैसे कोई परिवार के साथ इस होटल में रुख सकता है साफ है कि होटल की आड में असली धंदा यहां भी सेक्स का कारोबार है यहां देखिए लड़किया कैसे तैयार भी हो जाती है पाडगंज के यह एक होटल का आलम नहीं आए हमारे खूफिया कैमरे में कैदू है पाडगंज के कैई होटल जिनका खुला से भी जल्द किया जाएगा अब हमारा रिपोर्टर एक होटल से दूसरे कारोबार पर उगली नाउ ठेख यह जाचने के लिए दूसरे होटल में आता है देखिए यहां भी दलालों की भरमार है और किसी भी आईडी प्रूफ की कोई जरूरत नहीं फिर तीसरे होटल इन जुआए में जाकर जानना चाहा तो यहां भी हालत पहले के दो होटलों से मिलती जुलती ही मिली होटल हब पहाड़ गंज के होटलों की असलियत अभी आपको दिखाएंगे कि सुरक्षा के लिहाद से यह होटल कितने खरे हैं पहाड़ गंज में विदेशी तूरिस्ट भी काफी मातरा में आते हैं बाहर से आने वाले टूरिस्ट चाहे घरेलू हूँ या विदेशी वे अधिकतर इनी होटलों में आकर रुखते हैं पर यहां होटलों में रुखना कितना सेफ है इसकी पोल भी यह होटल खोल रहे हैं देखिए इस रिपोर्ट में हमने आपको दिखाय कि कैसे दलालों की भरमार है दलाल को आपने एक हजार रुपे दिये तो आपको आईडी प्रूफ देने की जरूरत नहीं बिना आईडी प्रूफ के आप होटल में रुख सकते हैं यह देखिए यह पहाडगंज का होटल आकाश प्लाजा है अकाश प्लाजा होटल में दलाल के जरीए हमारा रिपोर्टर जाता है और कुछ पैसे दलाल को दिये तो बिना आईडी प्रूफ के ही होटल करमचारी की मिली भगत से होटल में एंट्री हो जाती है अब देखिए बिना आईडी के इन होटलों में एंट्री हो रही है पाहार गंज के होटलों में टिकट बुकिंग और रूम बुकिंग तो मात्र दिखावा है असल में कुछ होटलों में टिकट बुकिंग और होटल बुकिंग की आड़ में चल रहा है देवेपार का धंदा जो कि संसिनी ओफ इंडिया के खूफया कैमरे में कैद हुआ है। जहां बिना आईडी प्रूफ के आराम से एंट्री हो तो लगता है जैसे दिल्ली पुलिस का लाइसेंसिंग डिपार्टमेंट रेजिस्टर चेक करने की नाम पर मात्र खाना पूर्ती ही कर रहा है। साथ ही इस मामले में पहाडगं स्थाना पुलिस पर भी बड़े सवाल खड़े होते हैं। जो इन होटलों को चेक करती है, कमरों और ग्रहकों की गिंती करती है, CCTV चेक करती है, पर यहाँ पुलिस को ना तो एक एक कमरे में पांच-पांच लड़कियां दिखाई देती हैं और ना ही वो ग्रहक दिखाई देते हैं जो बिना ID प्रूफ के यहाँ एंट्री कर लेते है हैं ऐसे तो इन दलालों के जरीए कोई भी आतंकवादी आराम से इन होटलों में रुक सकता है और उन आतंकवादियों का कोई भी प्रूफ इन होटलों के पास नहीं होगा जो सेफटी के लिहाज से बेहत खतरनाक है अब पुलिस भी आँख और कान दोनों बंद करके सोई है शायद आज से के बाद जागने का इंतिजार है सवाल ये भी खड़ा होता है कि क्या पुलिस जान भूज कर सोई है इस धंदे में पुलिस दलाल और होटल मालिक सब मिलकर सुरक्षा को ताक पर रखकर अपनी काली कमाई करने में जुटे हैं हमारा मकसद पहाड गंज के सभी होटलों को बदनाम करना नहीं है हो सकता है कुछ होटल माप दंडों में खरे हों पर जिन होटलों में हमारा रिपोर्टर गया वहाँ सबी जगह ये घिनोना खेल देखकर एक चिंदा का विशय जरूर खड़ा होता है जिस पर प्रशासन वक्त रहते ध्यान दे तो बेहद अच्छा होगा हमने आपको दिखाया कैसे सेफटी की लिहाज से यहाँ प्रशासन फेल है साथ ही कैसे पहाडगंज के होटल हब जीवी रोर से भी बड़ा सेक्स का अड़ा बनता जा रहा है जरूरत है वक्त रहते प्रशासन इस पर काभू पाए वरना इस कारोबार को दीरे दीरे पहाडगंज से दिल्ली के दूसरे होटलों तक पहुचने में कोई देरी नहीं लगेगी दोस्तों मैं विजे कुमार दिवाकर अब आप से लिताव वीदा कल मैं फिर मिलूँगा इसी चैनल पर इसी समय कुछ नहीं ख़बरों के साथ और हाँ दोस्तों जाते जाते मैं आपको पताना चाहता हूँ कि अगर आपके आसपास हो रही है कोई वार्दात या आपको एकिसी घटना की जानकारी तो आप हमारे वाट्सअप नमबर 9650854621 या हमारी हेलप्राइन नमबर 9213130221 पर हमें जानकारी देश सकते हैं जाए, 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 आए, जाए, जाए जाकारी residence है